आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील, देश भर में 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका जरूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय helpline number zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव पर संपर्क करें। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि स्वामित्व योजना सिर्फ कानूनी दस्तावेज देने की योजना भर नहीं है, बल्कि आधुनिक टेक्नोलॉजी से देश के गांवों में विकास और विश्वास का नया मंत्र भी है। प्रदेश में स्वामित्व योजना के एक लाख इकहत्तर हजार लाभार्थियों को ई संपत्ति कार्ड वितरित करने के बाद श्री मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए लाभार्थियों को संबोधित करते हुए कहा कि देश के गांवों को, गांव की प्रॉपर्टी को, जमीन और घर से जुड़े रिकॉर्ड्स को अनिश्चितता और अविश्वास से निकालना बहुत जरूरी है। इसलिए पीएम स्वामित्व योजना गांव के हमारे भाइयों और बहनों की बहुत बड़ी ताकत बनने जा रही है। प्रधानमंत्री ने हरदा जिले के हांडिया तहसील के हितग्राही पवन कुमार, डिंडौरी जिले के प्रेम सिंह और सीहोर जिले के बुधनी की श्रीमती विनीता बाई से बातचीत भी की। इससे पहले कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रधानमंत्री ने विकास, जनकल्याण और सुराज का ऐसा मॉडल दिया है जो पूरी दुनिया में छा गया है। गौरतलब है कि स्वामित्व पंचायती राज मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों के निवासियों को संपत्ति के अधिकार प्रदान करना है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने वाहन स्क्रैपिंग नीति के अंतर्गत प्रोत्साहन और दंडात्मक कार्रवाई अधिसूचित की है। इस नीति में वाहन मालिकों को पुराने और प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों को हटाने के लिए प्रोत्साहन देने तथा दंड से बचने की व्यवस्था की गई है। मंत्रालय ने कहा है कि प्रोत्साहन के रूप में ऐसे नए वाहनों के लिए पंजीकरण प्रमाण पत्र शुल्क में छूट होगी जो किसी पंजीकृत वाहन स्क्रैपिंग केंद्र में वाहन जमा कराने के प्रमाण पत्र के आधार पर खरीदे जाएंगे। मंत्रालय ने कहा है कि अगले साल पहली अप्रैल से पंद्रह साल पुरानी कार के लाइसेंस के नवीनीकरण का शुल्क पांच सौ रुपये और नए वाहन के पंजीकरण का शुल्क सिर्फ छह सौ रुपये होगा। प्रदेश में होने जा रहे उपचुनाव के लिए कांग्रेस ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। राजनारायण सिंह को खंडवा लोकसभा उपचुनाव में उम्मीदवार बनाया गया है। अलीराजपुर जिले के जोबट विधानसभा क्षेत्र से महेश पटेल, सतना की रैगांव आरक्षित सीट से कल्पना वर्मा और पृथ्वीपुर विधानसभा सीट से नितेंद्र सिंह राठौर को कांग्रेस ने उम्मीदवार घोषित किया है। गौरतलब है कि चुनाव कार्यक्रम के अनुसार इन सीटों पर तीस अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। दो नवंबर को मतों की गिनती होगी। नामांकन पत्र भरने का काम एक अक्टूबर से शुरू हो गया है, जो आठ अक्टूबर तक चलेगा। तेरह अक्टूबर तक नाम वापस लिए जा सकते हैं।
इस बार शारदीय नवरात्रि सात अक्टूबर से शुरू हो रहे हैं, जो कि चौदह अक्टूबर तक चलेंगे। राज्य सरकार ने दुर्गा उत्सव के दौरान सोसायटी और कॉलोनियों में गरबा के आयोजन की अनुमति दे दी है, लेकिन व्यावसायिक तौर पर होने वाले गरबा पर रोक रहेगी। इसी तरह दुर्गा प्रतिमा के लिए वही नियम लागू होंगे जो गणेश प्रतिमा के संबंध में थे। इसके अलावा मंत्रिपरिषद ने विवाह कार्यक्रमों में अब दो सौ से तीन सौ व्यक्तियों के शामिल होने की अनुमति दे दी है। जिम अब सौ फीसदी क्षमता के साथ प्रारंभ होंगे। इसी तरह स्टेडियम भी पचास फीसदी क्षमता के साथ खोलने की अनुमति रहेगी। भारतीय हॉकी टीम अगले साल बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में हिस्सा नहीं लेगी। कोविड महामारी और भारत से आने वाले यात्रियों के साथ भेदभावपूर्ण क्वारंटीन नियमों को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुरैना में एक सड़क दुर्घटना में पुलिस उप निरीक्षक सहित चार लोगों की मौत हो गई है। सभी पुलिसकर्मी उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ से ग्वालियर जा रहे थे। विधानसभा क्षेत्र पृथ्वीपुर उपचुनाव के लिए कल टीकमगढ़ कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में प्रशिक्षित ट्रेनर द्वारा जिला स्तरीय मास्टर ट्रेनर को प्रशिक्षण दिया गया। छिंदवाड़ा जिले में चार अक्टूबर तक अठारह लाख सत्तानवे हजार से अधिक लाभार्थियों को कोविड नाइन्टीन के टीके लगाए जा चुके हैं। सतना जिले के चित्रकूट में आज पितृमोक्ष अमावस्या पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु पितरों का तर्पण कर रहे हैं। इस बुलेटिन में इतना ही। आपसे एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।